सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर हैं एक और बड़ी अपडेट के साथ। अपडेट काफ़ी बड़ी है साथियों, क्योंकि आप सभी को पता है हरियाणा में चुनाव आचार संहिता लग चुकी है। एक अक्टूबर को हरियाणा के चुनाव होने वाले हैं। तो उसी के रिगार्डिंग कल से बहुत सारे मैसेज वायरल हो रहे हैं, जो कच्चे कर्मचारियों को लेकर हम ये वीडियो बना रहे हैं कि जो सरकार द्वारा ऑर्डिनेंस लाया गया था, उसे विधानसभा में पारित नहीं किया गया है। तो उसी के लिए आपको बता दें, जो कच्चे कर्मचारियों में मायूसी थी तो उसी के लिए सरकार इतिहास में पहली बार आचार संहिता में विधानसभा सत्र बुलाने वाली है। ऐसी अपडेट हमारे सामने आई है साथियों, हमें अभी तक पता चली है। और कच्चे कर्मचारियों से रिलेटेड जो अध्यादेश था, उस पर मोहर लग सकती है। उसके अलावा दो से चार और अध्यादेश ऐसे हैं जिन पर विधानसभा में चर्चा हो सकती है। और ये बड़ी अपडेट है साथियों, कहाँ से ये अपडेट आई है? और यदि ऐसा होता है तो कच्चे कर्मचारियों के लिए इससे बड़ा तोहफा कोई नहीं हो सकता, क्योंकि अभी फ़िलहाल जो सरकार द्वारा कच्चे कर्मचारियों के लिए अध्यादेश ऑर्डिनेंस लेके आया गया था, वो विधानसभा में पारित नहीं हुआ था और उसकी जो अवधि है केवल छः महीने की मानी जाती है। तो क्या है बड़ी अपडेट साथियों, जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रकार के मैसेज है जो एक तो वो फॉलो वायरल हो रहे हैं व्हाट्सएप पर, जहां पर लिखा गया सभी बुद्धिजीवी साथियों का संदेह आज दूर हो सकता है। अज्ञात सूत्रों से पता चला है कि हरियाणा के इतिहास में पहली बार ऐसा होने वाला है कि चुनाव की घोषणा होने के बाद विधानसभा सत्र आज दिनांक सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस को प्रातः नौ बजे बुलाया जाएगा, जिसमें लगभग पाँच अध्यादेशों पर कैबिनेट की मोहर लग सकती है, जिसमें एक कच्चे कर्मचारियों वाला भी बताया जा रहा है। तो सभी साथियों को ये सूचनार्थ प्रेषित किया गया है, यानी ये मैसेज काफ़ी संख्या में वायरल हो रहा है साथियों, बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुपों में, फेसबुक पर। और क्या है इस मैसेज की सच्चाई, एक बार वो आपको बता देते हैं। तो आज के न्यू न्यूज़पेपर में भी यही खबर छपी है, सुबह दस बजे होगी मंत्रिमंडल की बैठक, विधानसभा स्तर बुलाने पर होगा मंथन। दिन भर काम निपटाने में जुटे रहे मुख्यमंत्री व मंत्री। हरियाणा प्रदेश में विधानसभा चुनाव के तारीखों का ऐलान कर जहां देश के चुनाव आयोग ने देश के चुनाव आयोग ने अचानक ही चौंका दिया, वहीं सूबे के विधानसभा चुनाव की उल्टी गिनती शुरू हो गई। इस क्रम में मुख्यमंत्री जहां दिन भर अपने कार्यालयों में कार्यक्रमों में के निपटार में व्यस्त रहे, वहीं देर शाम को उन्होंने चंडीगढ़ स्थित अपने सरकारी आवास पर मंत्रिमंडल के साथियों के साथ सियासी माहौल पर एक घंटों मंथन किया। इसके ठीक पहले शाम को छह बजे भाजपा विधायकों को अहम बैठक भी चंडीगढ़ सरकारी अवकाश पर हुई। बताया जा रहा है कि भाजपा आने वाले वक्त के लिए रणनीति तैयार करने में जुटी है। साथ में सूबे में नायब सिंह सैनी की जो सरकार भाजपा पार्ट टू की एक दिवसीय अंतिम स्तर भी बुलाने की तैयारी में है। कुल मिलाकर मंत्री समूह की शनिवार को पूर्व निर्धारित बैठक के कार्यक्रम में कोई बदलाव नहीं किया गया। माना जा रहा है कि नायब सैनी सरकार चुनाव सरकार चुनाव के ठीक पहले एक दिन का विधानसभा स्तर बुलाकर सदन में अपने जरूरी कामकाज को निपटाने का काम करेगी।
चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जब सुबह सवेरे पत्रकारों ने सीएम की पीसी में सवाल दागा तो उन्होंने हैरानी जताई। वह हैरानी से उल्टा सवाल दाग कौन कह रहा चुनाव अपने वक्त पर होंगे। कुल मिलाकर दोपहर बाद घोषणा का स्वागत करते हुए उन्होंने यह भी कहा कि भाजपा चुनाव के लिए तैयार है, हम हैट्रिक लगाएँगे। वैसे शुक्रवार को हरियाणा की तारीखों के ऐलान होने पर पूरी तरह असमंजस बना हुआ था। अचानक ही जम्मू कश्मीर के साथ हरियाणा की तारीख हरियाणा की तारीखों के ऐलान ने सभी को हैरानी में डाल दिया। इसके पहले कि संभल पाते आचार संहिता लागू हो गई। प्रदेश के चुनावों के ऐलान के साथ ही आचार संहिता लागू हो जाने की घोषणा होते ही कई तरह की अफवाहों को भी पंख लग गए, जहाँ एक लाख बीस हज़ार, ये है साथियों काम की बात, एक लाख बीस हज़ार कर्मियों को नौकरी की गारंटी को लेकर तरह तरह की चर्चा शुरू हुई। वहीं कर्मियों में भी यह बेचैनी व्याप्त हो गई कि कई घोषणाएँ पर अमल होगा या फिर मामला इसी तरह से लटक जाएगा। कुल मिलाकर आचार संहिता लग जाने के साथ ही अब एक बार फिर से विकास कार्यों पर ब्रेक और तबादलों पोस्टिंग सिलसिला भी थम जाएगा। शुक्रवार सुबह पत्रकारों से वार्ता के दौरान सीएम नायब सिंह सैनी पूरी तरह से आश्वस्त नजर आए और कहा कि तय समय पर होंगे चुनाव। तो आज जो विधानसभा चुनाव बुलाया जा सकता है साथियों, इस तरह बुलाया जा सकता है। तेरह सितंबर से पहले स्तर बुलाना जरूरी, भले ही राज्य में विधानसभा चुनाव ऐलान हो गया हो, साय ही आचार संहिता लागू हो गई हो, उसके बावजूद राज्य सरकार की ओर से विधानसभा का सत्र बुलाने की संभावनाएँ हैं। बताया जा रहा है कि तेरह सितंबर से पहले सत्र बुलाना नियमों के हिसाब से जरूरी है। वैसे बताया जा रहा है कि इस तरह का वाक्य पहले पहली बार होगा कि विधानसभा चुनाव घोषित होने के बाद सत्र होगा। वैसे पाँच माह पहले तेरह मार्च को मुख्यमंत्री की ओर से बनते ही विश्वास मत हासिल करने को लेकर सत्र बुलाया था। नियमों के मुताबिक छह महीने के अंदर दूसरा सत्र बुलाया जाना अनिवार्य है। दूसरी तरफ राज्यपाल द्वारा प्रस्तावित पाँच अध्यादेश को भी विधेयक के तौर पर सदन में पारित करने के लिए पेश करना होगा। वैसे तो पंद्रहवीं हरियाणवी हरियाणा विधानसभा के गठन के लिए अधिसूचना करीब तीन सप्ताह बाद पाँच सितंबर 2024 को जारी होगी। तो साथियों, अब आपको बता दें कि सरकार विधानसभा सत्र बुला सकती है और डेफिनेट सौ परसेंट विधानसभा सत्र बुलाया जाएगा, जिसमें बताया गया है कि छः महीने तक एक विधानसभा सत्र बुलाना जरूरी होता है और अभी जो तेरह सितंबर को कार्यकाल खत्म होना था उससे पहले पहले एक विधानसभा सत्र बुलाया जाना जरूरी है, जिसमें बताया जा रहा है सरकार पाँच ऐसे अध्यादेश है जिसे विधानसभा में लाकर पारित कर सकती है, जिनमें से एक मुख्य है हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों की अट्ठावन साल की जॉब सिक्योरिटी को लेकर the Haryana contractual service security act 2024 लाया गया था, उसे मंजूरी मिल सकती है। तो फिलहाल आप उम्मीद पर बने रहें, यदि विधानसभा सत्र आएगा तो 100 परसेंट हमारे कच्चे कर्मचारियों का जो एक्ट आया था वो पारित होगा। तो तब तक के लिए साथियों धन्यवाद। जैसे ही बड़ी अपडेट आएगी आपको बता दिया जाएगा। तब तक के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो हमारे कच्चे कर्मचारी असमंजस में हैं उन्हें शांति मिले। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए आपका दिन।